Hello friends, NIA academy में मैं लोकेन्द्र सिंह राठौड़ एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। हम लोग बाल विकास MCQ सोल्व कर रहे थे और इसी को आज आगे बढ़ाते हैं। यदि आप लोगों ने हमारे पहले वाले दो वीडियो नहीं देखे हैं बाल विकास MCQ के, तो वो वीडियो भी देख लीजिए। तो स्टार्ट करते हैं बाल विकास MCQ. तो आज का जो पहला क्वेश्चन है हमारा वो है प्रभाव का नियम किसने दिया। ठीक है, तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, इन चार में से आपको बताना है कि जो प्रभाव का नियम है वो किसने दिया है। तो वाइगोत्स्की ने दिया है, स्किनर ने दिया है, कि ब्रूनर ने या थॉर्नडाइक ने। तो इन चार में से आपको रिप्लाई करना है। तो जल्दी से रिप्लाई कीजिए कि प्रभाव का नियम जो है वो किसने दिया है। ठीक है, तो जल्दी से रिप्लाई दीजिए इसका। तो इसका जो आंसर है वो है थॉर्नडाइक। मतलब ये जो प्रभाव का जो नियम है वो थॉर्नडाइक ने दिया, क्योंकि थॉर्नडाइक ने जो है वो टोटल जो नियम है वो आठ नियम दिए हैं। पांच तो मुख्य नियम, पांच जो है वो गौण नियम दिए हैं और तीन नियम जो है वो मुख्य नियम दिए हैं। ठीक है, अधिगम के संदर्भ में। तो यहाँ से ये पूछ लेते हैं कि अधिगम के संदर्भ में प्रभाव का नियम किसने दिया है, तो इसका आंसर रहेगा थॉर्नडाइक। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने व्यक्तित्व के आकलन में आंतरिक और बाह्य कारक बताए हैं। मतलब जो दो कारक बताए हैं, एक तो आंतरिक कारक और एक बाह्य कारक, तो ये किसने बताए हैं। तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, कार्ल रोजर्स, आइजनेक, पेवलोव या कैरोल। तो इसमें से आपको बताना है कि जो व्यक्तित्व के आकलन में जो आंतरिक और बाह्य कारक बताए हैं वो किसने बताए हैं। तो जल्दी से रिप्लाई कीजिए इसका। जी, तो इसका जो आंसर है वो है आइजनेक। मतलब कि जो आइजनेक जो है इन्होंने व्यक्तित्व के आकलन के संदर्भ में एक तो आंतरिक कारक बताएं और एक बाह्य कारक बताएं। ठीक है, जबकि कार्ल युंग ने तीन कारक बताएं, आंतरिक, बाह्य और आंतरिक और बाह्य दोनों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तित्व का मानवतावादी सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है। तो इन चार में से आपको रिप्लाई करना है कि जो व्यक्तित्व का जो मानवतावादी सिद्धांत है वो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है। ठीक है, तो Carl Rogers, Abraham Maslow, Carl Jung या इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से रिप्लाई कीजिए कि मानवतावादी सिद्धांत जो है वो किसने प्रस्तुत किया है।
जी। तो इसका जो आंसर है वो है अब्राहम मेस्लो। ठीक है, अब्राहम मेस्लो ने मानवतावादी सिद्धांत इनके द्वारा प्रस्तुत किया गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत में स्पीयरमैन के अनुसार कारक एस हैं। मतलब जो दो कारक बताए इन्होंने द्विकारक सिद्धांत में, एक तो एस कारक और एक जी कारक। तो आपको बताना है कि एस कारक का अर्थ क्या है। तो विशिष्ट कारक है, सामान्य कारक है, आनुवांशिक कारक है या सामान्य और विशिष्ट दोनों। तो जल्दी से रिप्लाई कीजिए इसका कि एस कारक का अर्थ क्या है, एस यहाँ पर क्या है। ठीक है जी। तो बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत में स्पीयरमैन के अनुसार कारक एस हैं। तो इसका जो आंसर है वो है विशिष्ट कारक। ठीक है, मतलब कि जो बुद्धि के संदर्भ में जो दो कारक प्रस्तुत किए इन्होंने, इन्होंने बताया कि दो कारक से मिलकर बुद्धि बनी हुई है, जिसमें से एक तो एस कारक है और एक जी कारक है। एस कारक का अर्थ है स्पेशल मतलब कि विशिष्ट कारक है, और जी का अर्थ है जनरल मतलब कि सामान्य कारक है। तो इससे पहले वाले वीडियो में क्वेश्चन था कि बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत में स्पीयरमैन के अनुसार जी है, तो जी वहाँ पर क्या था, जनरल मतलब कि सामान्य कारक था, और यहाँ पर एस मतलब कि विशिष्ट कारक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किसी की आनुवांशिकता किस समय निर्धारित की जा, जाती है? तो गर्भधारण के द्वारा, गर्भधारण के समय, जन्म के समय, या परिपक्वता के समय, या प्रौढ़ावस्था के समय। तो इन चार में से आपको रिप्लाई करना है कि किसी की जो आनुवांशिकता होती है वो किस समय निर्धारित की जाती है। तो जल्दी से रिप्लाई कीजिए इसका। जी। तो इसका जो आंसर है वो है गर्भधारण के समय, मतलब कि किसी की जो आनुवंशिकता है वो गर्भधारण के समय निर्धारित की जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, विकास और वृद्धि को प्रभावित करने वाले आ, करने वाला कारक है। तो इनमें से आपको बताना है कि विकास और वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। वंशानुक्रम, बुद्धि, आहार और उपयुक्त सभी। ठीक है, तो जल्दी से रिप्लाई कीजिए कि विकास और वृद्धि को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है। तो इसका जो आंसर है वो उपरोक्त सभी हैं कि विकास और वृद्धि को प्रभावित करने वाला कारक जो है वो वंशानुक्रम भी है, वृद्धि भी है, बुद्धि भी है और आहार, और ये तीनों ही इसका अर्थ ही उपयुक्त सभी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रयत्न और त्रुटि सिद्धांत किस पर जोर देता है? मतलब जो प्रयत्न और त्रुटि का जो सिद्धांत है ये किस पर बल देता है? तो चार ऑप्शन है आपके पास, प्रेरणा, पुरस्कार, दंड या इनमें से कोई नहीं। तो इन चार में से आपको रिप्लाई करना है कि जो प्रयत्न और त्रुटि का जो सिद्धांत है ये किस पर बल देता है, ठीक है। और जल्दी से कमेंट बॉक्स में रिप्लाई कीजिए कि प्रयत्न और त्रुटि सिद्धांत ही ये किसने दिया, ठीक है। तो प्रयत्न और त्रुटि सिद्धांत ही ये प्रेरणा पर बल देता है, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रेरणा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बालक का आईक्यू कितना होता है? तो चार ऑप्शन है, 120 या इससे अधिक, 140 या इससे अधिक, 190 या इससे अधिक, 100 या इससे अधिक। तो इन चार में से आपको बताना है कि जो प्रतिभाशाली बालक है उनका आईक्यू कितना होता है। तो जल्दी से रिप्लाई कीजिए इसका कि प्रतिभाशाली बालक का आईक्यू कितना होता है। जी जल्दी से रिप्लाई कीजिए इसका। तो इसका जो आंसर है वो है 140 या इससे अधिक। 140 या इससे अधिक जो आईक्यू होता है वो प्रतिभाशाली बालक कहलाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बुद्धि लब्धि का सूत्र किसने दिया है? तो चार ऑप्शन है आपके पास, टर्मेन, स्टर्न, बिने और साइमन। इन चार में से आपको बताना है कि जो बुद्धि लब्धि का जो सूत्र है वो किसने दिया है। कि बुद्धि लब्धि का सूत्र जो है वो मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु, मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु और गुणित में 100, ये सूत्र किसने दिया है, ठीक है, गुणित 100। तो आपको रिप्लाई करना है कि जो बुद्धि लब्धि का जो सूत्र है मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु गुणित 100, ठीक है, ये सूत्र किसने दिया है, बुद्धि लब्धि का सूत्र। तो जल्दी से रिप्लाई कीजिए जी। तो बुद्धि लब्धि का जो सूत्र दिया है वो दिया है टर्मेन ने दिया है कि मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु गुणित 100, ये दिया है टर्मेन ने। जबकि मानसिक आयु और वास्तविक आयु का एक ऐसा अनुपात है जिससे बुद्धि निकाल सकते हैं, वो दिया था स्टर्न ने, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा था बुद्धि लब्धि का सूत्र किसने दिया है, तो टर्मेन ने दिया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, शब्द सामंजस्य किससे संबंधित है? तो अभिवृद्धि से संबंधित है, व्यक्तित्व से संबंधित है, या अभिप्रेरणा से संबंधित है, या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि जो शब्द सामंजस्य है ये किससे संबंधित है। तो जल्दी से रिप्लाई कीजिए इसका जी।
सामंजस्य किससे संबंधित है? तो जो शब्द सामंजस्य है ये जो है वो व्यक्तित्व से संबंधित है। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, अनुभवजन्य सिद्धांत किसने दिया? तो चार ऑप्शन है आपके पास, Carl Rogers, Abraham Maslow, Carl Jung या एरिक्सन। तो इन चार में से आपको रिप्लाई करना है कि जो अनुभवजन्य सिद्धांत है, ठीक है, वो किसने दिया है। ठीक है, तो चार ऑप्शन में से जल्दी से रिप्लाई कीजिए इसका। तो इसका जो आंसर है वो है कार्ल रोजर्स। मतलब कि कार्ल रोजर्स ने अनुभवजन्य सिद्धांत प्रस्तुत किया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, एरिक्सन ने कौन सा सिद्धांत दिया? तो संज्ञानात्मक सिद्धांत, मनोसामाजिक सिद्धांत, मनोलैंगिक सिद्धांत या गेस्टाल्ट सिद्धांत। तो एरिक्सन ने कौन सा सिद्धांत दिया? जल्दी से रिप्लाई कीजिए इसका। जी, तो इसका जो आंसर है वो है मनोसामाजिक सिद्धांत। मतलब कि जो एरिक्सन ने जो सिद्धांत प्रस्तुत किया है वो मनोसामाजिक सिद्धांत है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, एरिक्सन के सिद्धांत के अनुसार पूरा जीवन विकास के कितने चरणों से होकर जाता है? मतलब कि जो एरिक्सन का मनोसामाजिक जो सिद्धांत है उन्होंने कितने चरण बताए हैं? तो इन चार में से आपको बताना है कि पाँच, छः, सात या आठ। तो एरिक्सन का मनोसामाजिक जो सिद्धांत है उसके अनुसार चरणों की संख्या कितनी है, विकास के कितने चरण हैं? तो जल्दी से रिप्लाई कीजिए इसका। जी, तो एरिक्सन के सिद्धांत के अनुसार पूरा जीवन विकास के जो चरणों की संख्या है वो है आठ चरण। ठीक है, मतलब कि विकास के कुल चरण की बात करें तो इन्होंने आठ चरण बताए, विकास की चार आठ अवस्था बताई इन्होंने। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, भाषा विकास में यूनिवर्सल ग्रामर सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? तो चोमास्की ने किया, कोहलर ने या वाइगोत्स्की ने या पेवलोव ने। तो इन चार में से आपको रिप्लाई करना है कि भाषा विकास में यूनिवर्सल ग्रामर सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया। तो जल्दी से रिप्लाई कीजिए इसका। जी, तो इसका जो आंसर है वो है चोमास्की। मतलब कि चोमास्की ने भाषा विकास में यूनिवर्सल ग्रामर सिद्धांत प्रस्तुत किया।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, अब्राहम मैस्लो ने मानवतावादी सिद्धांत में कितनी आवश्यकताएं बताई हैं? तो तीन, चार, पाँच या छः। तो जल्दी से रिप्लाई कीजिए कि जो अब्राहम मैस्लो हैं इन्होंने मानवतावादी सिद्धांत में कितनी आवश्यकता बताई है। जी, तो इसका जो आंसर है वो है पांच आवश्यकता। मतलब कि मैस्लो ने मानवतावादी सिद्धांत में जो आवश्यकता बताई है वो पांच आवश्यकता बताई है। ठीक है, तो आज के लिए काफ़ी है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। Thank you.